अपनी उर्जा को चिंता करने में खत्म करने से बेतर है, इसका उप्योग समाधान रूनने में किया जाए परिसानिया से भागना आसान होता है, हर मुश्किल जिन्दगी में एक इंतिहान होता है हिम्मत हारने वाले को कुछ नहीं मिलता जिन्दगी में लड़ने वाले की कदमों में जहां होता है कितनों की तकदीर बदलनी है तुमें, कितनों को रास्ता पर लाना है तुमें अपनी हाथ की लकीरों को मत देखो, इन लकीरों के आगे जाना है तुमें सक्ति सारीरिक छमता से नहीं आती है या एक अदम में इच्छा सक्ति से आती है चुनुतियां इस जिन्दगी को महान बनाती है और इसी से आपके जिन्दगी का महत्वत तै होता है बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो मजबुरियों को मत देखो मत पोसो हरहाल में जलना सीखो जीवन में कठनाईयां हमें बरबाद करने नहीं आती बलकि यह हमारी चुपी हुई सामर्थ और सक्तियों को बाहर निकलने में हमारी मदद करती है कठनाईयां को यह जान देने दो कि आप उससे भी ज़्यादा कठिन है अपने होसले को यह मत बताओ कि तुम्हारी परेसानी कितनी है अपनी परेसानी को यह बताओ कि तुम्हारा होसला कितना बड़ा है उचा उपना है तो अपने अंदर के अहमकार को निकालगर स्वयं को हलका कीजिए क्योंकि वही उपता है जो हलका होता है जो सफर की सुरुवात करते हैं वो ही मंजिल को पार भी करते हैं बस एक बार साथ चलने का खुसलार तो रखिए अच्छे दोस्तों का तो रास्ते भी इंतजार करते हैं इंसान मायूस इसलिए होता है क्योंकि वो परमात्मा को राजी करने की वजाए लोगों को राजी करने में लगा रहता है वो भूल जाता है कि रव राजी तो सब राजी कल ना हम होंगे ना कोई इला होगा सिर्फ सिब्टी हुई यादों का सिलसिला होगा जो लम्हें हैं चलो हसकर विता ले जाने कल जिन्दगी का क्या फैसला होगा झाल